हाय दोस्तों, Goutam Cook के चैनल पर आप सबका स्वागतम है। तो चले आज बनाएंगे Garlic Chicken. एक बार जो ये चिकन बना के खाए, मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ मसाला चिकन तो भूल जाएंगे दोस्तों, इतना टेस्टी बनता है बिना मसाला का चिकन। अगर एक बार बना के नहीं खाए तो आपको बिल्कुल यकीन नहीं होगा। तो एक बार ज़रूर घर में बना के खाए, वीडियो को लास्ट तक देखें, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चले शुरू करते हैं Garlic Chicken.
तो यहाँ पे हमने कम से कम करीब साढ़े तीन सौ चार सौ ग्राम चिकन लिया हूँ, एकदम ब्रेस्ट का। तो यहाँ पे Boneless Chiken हम यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। तो दोस्तों Boneless Chiken जो है अगर बड़े-बड़े पीस काटेंगे ना तो आप देखेंगे अंदर का जो टाइट एक रबर के जैसे बनता है। तो अगर आप छोटे-छोटे पीस करेंगे तो बहुत अच्छे में पक जाता है। तो देखिए इस तरह से छोटे-छोटे पीस कर लिया हूँ। आप अपना हिसाब के अनुसार जितना बड़ा पीसेस चाहिए उस हिसाब से आप पीस कर लीजिए। तो एक बॉल ले लेना है, बॉल में हम डाल देंगे सारे चिकन को और इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। आप अपना स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। और डाल देंगे इसमें क्रॉस किया हुआ काला मिर्च, आ, हल्का दरदरा कूट के आप डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से Marinate करके बस 15 मिनट के लिए रख देना है। तो 15 मिनट बाद इसमें डाल देंगे डेढ़ चम्मच Corn flour और डाल देंगे इसमें एक चम्मच मयदा। आप चाहे तो इसमें ऑल फ्लावर जो होता है उसको डाल सकते हैं। ऑल पर्पस जो फ्लावर है बाज़ार में मिल जाता है अवेलेबल, वो भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से अच्छे से इसको मिला लेना है। अगर आप मयदा नहीं चाहिए खाली Corn flour से भी बना सकते हैं, Corn flour नहीं तो खाली मयदा से भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से बढ़िया से बन जाएगा। तो देखिए कढ़ाई में हमने 2 से 3 चम्मच Cooking Oil ले लिया हूँ। कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद मीडियम तो इसमें पीसेस को डाल देंगे और बढ़िया से पकाएंगे इसको मीडियम फ्लेम पे। बहुत ज़्यादा लाल करके नहीं पकाना, मीडियम फ्लेम में इसलिए पकाना क्योंकि चिकन इसी में पकेगा। Grevy में आपको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है।
तो थोड़ा टाइम देके इसको आराम से पकाइए। तो देखिए चिकन हमारा पक चुका है, इसको निकाल लेंगे। और जैसे ही आप कढ़ाई में आप चिकन फ्राई के लिए डालेंगे तो थोड़ा सा दूर दूर में हल्का सा डालिए, अगर ना चिपक जाए। तो देखिए सारे चिकन को हमने फ्राई कर लिया हूँ। अब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे दो चम्मच Butter. तो Butter को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे तीन चम्मच लहसुन, जो हमने बारीक काट के रखा था। तो लहसुन Garlic Chicken है तो गार्लिक का स्मेल जो है बहुत अच्छा से आना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक अच्छे से पकाना है। तो देखिए पक चुका है, इसमें हमने डाल दिया एक चम्मच मयदा। आप चाहे तो इसमें मिक्स जो फ्लेवर है वो भी डाल सकते हैं। और डाल देंगे एक चम्मच क्रश किया हुआ काला मिर्च और इसमें डाल देंगे चिकन स्टॉक। चिकन स्टॉक वो होता है जैसे हमने चिकन निकाल लिया ना बोनलेस, जो बोन बच गया हड्डी, हड्डी को क्या करना है, आप कुकर में डाल के एक सीटी मार दीजिए, थोड़ा पानी डाल के, और उसी पानी को इसमें यूज़ कीजिए। ओके, तो यहाँ पे आधा चम्मच हमने Chilli Flakes डाल दिया और आधा नींबू इसमें निचोड़ के हम डाल रहे हैं। तो इसको अच्छे से मिलाएंगे। अगर आप चाहिए, देखिए खाना एक कोई साइंस का ये नहीं है जो आप एक ही रूल्स में बनाना है, आप इसमें और भी बहुत कुछ डाल सकते हैं, वो भी आप डाल के बना सकते हैं। लेकिन इस तरह से ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया हूँ, बहुत ही लाजवाब टेस्ट होता है। तो इसमें हम नमक डाल देंगे थोड़ा और स्वाद अनुसार। तो इसको अच्छे से थोड़ा सा पकने देंगे 2-3 मिनट मीडियम फ्लेम पे। चिकन हमारा ऑलरेडी पका हुआ है और Grevy भी अच्छे से बना हुआ है। तो यहाँ पे हमने स्प्रिंग ऑनियन की यूज़ किया हो, आप चाहे तो Parsley भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा मिला के बस देखिए दोस्तों, चिकन का स्ट्रक्चर इतना बढ़िया आया है और खुशबू तो क्या बताओ दोस्तों। जब तक आप इतना प्लेन रेसिपी, चिकन का इतना प्लेन रेसिपी और इतना टेस्टी होता है, एक बार बना के ज़रूर खाइए और कैसे बना ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए चिकन हमारा तैयार हो चुका है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगने से ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर फॉलो करें। Thank you for watching.